क्या नेचुरल गैस में अच्छे दिन आने वाले हैं? इस वीडियो में आप पूरा जानेंगे नेचुरल गैस आने वाले दिनों में किस डायरेक्शन में ट्रेड कर सकती है। डॉलर की टर्म्स में भी बताऊंगा और इंडियन मार्केट में भी क्या टारगेट आपको आने वाले दिनों में मिल सकते हैं, कहाँ खरीदें, कहाँ बेचें, क्या स्टॉप लॉस रखें। तो वीडियो को पूरा देखना। नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट आयुष अग्रवाल और आप देख रहे हैं SMART TRADING ACADEMY. वीडियो पे न्यू है तो इस, इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए and press the bell icon ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। लास्ट टाइम भी आपको बताया था एक रिवर्सल की तैयारी मार्केट में हो रही है और आपने देखा एक अच्छा खासा हमें पिछले कुछ दिनों में रिवर्सल मार्केट में देखने को मिला लोअर लेवल से। इंटरडे की मार्केट की बात कर लेते हैं। इंटरडे में आज मार्केट थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग हुई, ऊपर जाने की कोशिश करी, नीचे आया, फिर दोबारा ऊपर से एक हमें सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है नेचुरल गैस में। और इंटरनेशनल मार्केट में भी कुछ ऐसा ही मार्केट में हमें देखने को मिल रहा है। नेचुरल गैस थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग हुई है नेचुरल गैस में और फिर ऊपर जा रहा है। यहाँ पे कुछ लेवल्स मैंने मार्क कर रखे हैं, आप नोट कर लीजिए। नेचुरल गैस जो अभी ट्रेड कर रहा है 2.298 इस लेवल के आसपास ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है इंटरनेशनल मार्केट में। वन आवर का चार्ट है नेचुरल गैस फ्यूचर का, नाइमेक्स पे जो ट्रेड हो रहा है। मार्केट जो है ऊपर गया था, रिट्रेस हुआ, रिट्रेस होने के बाद फिर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, तो एक ये ब्रेकआउट हमें बनेगा। इस ब्रेकआउट को सस्टेन कर जाता है मार्केट तो बहुत ऊपर जाएगा, बहुत ऊपर जाएगा, बहुत ऊपर जाएगा। कितना जाएगा वीडियो को पूरा देखना, इसमें मैं बताऊंगा आने वाले दिनों के टारगेट भी और इंटरडे के। अभी आप देखो ओवरऑल अगर जो लोग इंटरडे में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो मैं यहाँ पे 15 मिनट का चार्ट लगा के आपको दिखा रहा हूँ 15 मिनट्स के चार्ट पे क्या मूवमेंट हो रही है। 15 मिनट के चार्ट पे नेचुरल गैस की कुछ जो मूवमेंट है, हायर हाइज बनाता हुआ ऊपर जा रहा है मार्केट एक से दो ट्रेडिंग सेशंस में, और अभी थोड़ा सा हमें एक राइज देखने को मिला है। मार्केट को यहाँ पे कभी भी शॉर्ट नहीं करना आपको, ठीक है। यहाँ पे शॉर्ट करोगे तो बहुत दिक्कत में फंस जाओगे। ओवरऑल मार्केट थोड़ा सा अप ट्रेंड में आ चुका है, इंटरडे में भी थोड़ा सा फ्लैट ओपनिंग हुई है, तो कोशिश करिए मार्केट में बाई की पोजीशन ही बना के चलें। सेल की पोजीशन जो बनाना चाहते हैं वो केवल हाई रिस्क की ट्रेडर ही बनाए। शॉर्ट की पोजीशन किस लेवल के नीचे बनाए, इंपॉर्टेंट ये है। मार्केट को शॉर्ट करा जा सकता है इस लेवल के नीचे 2.250। नीचे की तरफ लेवल्स आपको दिखाई दे सकते हैं 2.20 और 2.15 तक के लेवल आपको इंटरडे में देखने को मिल सकते हैं अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो। अभी शॉर्ट नहीं करना है, ठीक है, वो भी हाईली रिस्की ट्रेडर करें, अदरवाइज मार्केट को अवॉइड करें। बाय करके चलें, कहाँ बाय करें, ये बाइंग अच्छा जोन है जो मैंने आपको बताया है। 2.15 के ऊपर बाय की पोजीशन बनाई जा सकती है मार्केट में। ओवरऑल ऊपर तक के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं 2.25 और 2.34। अगर मार्केट फोर जीरो का जो लेवल है इसके भी ऊपर निकल जाता है मार्केट 2.40 का लेवल, ये जो मैंने मार्क कर रखी है लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन, इस ट्रेंड लाइन को भी काट के इस लाइन के भी ऊपर निकलता हुआ दिखाई दे आपको। डेली बेसिस पे कोई कैंडल क्लोज हो जाए जिसमें बुलिश मोमेंटम अच्छा हो, वॉल्यूम अच्छा हो, तो आने वाले दिनों में आपको नेचुरल गैस में 2.60, 2.80 और तीन डॉलर तक के भी लेवल आने वाले दिनों में आपको देखने को मिल सकते हैं। तो लेवल इंपॉर्टेंट है, ऊपर की तरफ 2.40 नोट कर लीजिए, रेसिस्टेंस की तरह वर्क करेगा ये लेवल। तो कहीं ना कहीं खरीदारी करें, इंटरडे जो कर रहे हैं वो यहाँ शॉर्ट बना सकते हैं, बट कोशिश करें यहाँ अपनी बाई की पोजीशन बना के चलें, छोटा सा स्टॉप लॉस लेके। बट वहां पे प्राइस एक्शन देखें, यहाँ पे प्राइस एक्शन पे कोई ब्रेकआउट मिल जाता है आपको फाइव मिनट्स के चार्ट पे, दस मिनट के चार्ट पे, या आपका सेटअप वहां पे बाय बन रहा है तब आप बाय बनाए इस लेवल पे। तो मार्केट में रिट्रेसमेंट पे आप बाय करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। वो रिट्रेसमेंट यहाँ तक की भी आ सकती है, यहाँ तक भी आ सकती है। तो अच्छे सपोर्ट जो दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे 2.15 और 2.06 एक अच्छा सपोर्ट की तरह वर्क करेगा मार्केट में बाई की पोजीशन बनाने के लिए। मार्केट अगर यहाँ आपको शाम को यहाँ पे मिल जाता है, इस ट्रेंड लाइन के आसपास मिल जाता है, ये जो इस तरीके से ट्रेंड लाइन जा रही है, यहाँ पे आपको कोई सेलिंग प्रेशर दिखता हुआ दिखाई दे तो वहां पे आप छोटे मोटे टारगेट के लिए स्कैल्पिंग कर सकते हैं, शॉर्ट की पोजीशन बना सकते हैं। बट जब भी ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी मोमेंटम के साथ, आपका स्टॉप लॉस भी हिट होगा, फिर आपको रिवर्स पोजीशन बनानी चाहिए, क्योंकि ओवरऑल जो है मार्केट वो बुल ट्रेंड में धीरे धीरे आ रहा है, बॉटम आउट हो चुका है लगभग और एक दो दिन में हो जाएगा। अब की बार जो आंकड़े आएंगे नेचुरल गैस को उसको देखते हुए। अब बात कर लेते हैं इंडियन मार्केट की। इंडियन मार्केट में गैप डाउन ओपनिंग हुई, ऊपर गया। अब इस तरीके से आप अगर आप देखोगे यहाँ पे तो क्या पोजीशन आपको नजर आ रही है यहाँ पे मार्केट में। कुछ लेवल्स यहाँ भी मैंने फाइंड आउट करे हैं, आप नोट कर लीजिए। मार्केट में जो लोग इंटरडे ट्रेडिंग कर रहे हैं वन एटी सेवन रुपीज के नीचे शॉर्ट की पोजीशन बनाई जा सकती है क्लोजिंग बेसिस पे 10 से 15 मिनट के चार्ट के ऊपर। और नीचे की तरफ लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं 184, 182 और 177 रुपीस तक के भी लेवल मार्केट में दिखाई दे सकते हैं अगर सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू रहता है। ठीक है, तो हाईली रिस्की ट्रेडर ही शॉर्ट की पोजीशन बनाए, अदरवाइज मार्केट को नीचे आने दें, वहां पे बाई की पोजीशन बना के चलें। कहाँ बाय बनाएं? बाय आप बना के चल सकते हैं इस लेवल के आसपास, 180 रुपीज के आसपास, और इस जोन के आसपास 182 के आसपास भी बाई की पोजीशन बनाई जा सकती है। वहां पे प्राइस एक्शन देख के बाई की पोजीशन बना के चलें, टारगेट यहाँ तक का रखें, 191 तक का रखें। जो लोग बाय करना चाहते हैं, अभी फिलहाल बाय मार्केट में उतना अच्छा नहीं बन रहा, बाय करना है तो 190 के ऊपर बाय की पोजीशन बनाई जा सकती है। जो ये हाई भी था फ्राइडे का, आपको पता है, इसके ऊपर बाय की पोजीशन बनाई जा सकती है फॉर अ टारगेट ऑफ 192, 194 और 196 के टारगेट के लिए। यहाँ पे आ गया हूं मैं वन आवर के चार्ट पे। वन आवर के चार्ट पे अगर आप देखें, यहाँ पे मैं वॉल्यूम, यहाँ पे वॉल्यूम में लगा के दिखा रहा हूँ, तो एक वॉल्यूम प्रोफाइल के बेसिस पे भी 181 के आसपास का एक सपोर्ट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है मार्केट में। इसके नीचे सपोर्ट की बात करूंगा तो इसके नीचे कोई ऐसा सपोर्ट जो है ये जो लो लगा के आया है 170 का सपोर्ट है। इकिमोको क्लाउड के बेसिस पे आप देखोगे थोड़ा सा बुलिश ट्रेंड नजर आ रहा है, क्लाउड के ऊपर चल रहा है, बुलिश क्रॉसओवर मार्केट में हो चुका, ओवरऑल अप ट्रेंड में। ये एक जो ट्रेंड लाइन मैंने यहाँ पे मार्क कर रखी है, आप देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन हिल भी गई है, इसको दोबारा मार्क करना पड़ेगा तो ही ज्यादा बेटर रहेगी। इसको टू आवर पे लेके चलते हैं तो टू आवर पे हो सकता है थोड़ी सी पिक्चर अच्छी हो जाए, क्योंकि अगर देखा जाए तो ये ट्रेंड लाइन पूरी तरीके से हिल चुकी है। तो अब थोड़ी सी बेटर नजर आ रही है। तो आप देखो ये रेसिस्टेंस के आसपास हमें कहीं ना कहीं ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है टू आवर के चार्ट। वन आवर के चार्ट पे लेके चलूं तो देखो यहाँ पे भी वन आवर के चार्ट पे इस तरीके से अब हल्की सी हिली है, वहां पे ट्रेड कर रहा है। तो कहीं ना कहीं मार्केट में एक इंपॉर्टेंट हर्डल जो है यही है, ठीक है। 190, 190 क्रॉस करेगा मार्केट तो ऊपर की तरफ चलेगा 196 के टारगेट के लिए। जो लोग शॉर्ट करना चाहते हैं शॉर्ट 187 के नीचे करें, यहाँ तक के टारगेट रख सकते हैं, 182 तक के टारगेट रख सकते हैं, बट 180 से 182 के बीच में खरीदारी करके चलें। ये भी एक खरीदारी का जोन निकल के आता है 177 का, बहुत ही स्ट्रॉन्ग जोन है। अगर आपको नेचुरल गैस इस हफ्ते मिल जाता है तो ये एक अच्छा जोन है बाय करने के लिए 177 के ऊपर। तो एक रेंज होती है, एक, एक दो पॉइंट के आसपास बाय कर सकते हैं आप फॉर ए टारगेट ऑफ 187, 197 और 210 तक के टारगेट के लिए। वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए। आपको क्या लगता है आने वाले दिनों में नेचुरल गैस किस डायरेक्शन में जाएगा, मुझे कमेंट करके बताइए। और अभी तक इस चैनल पे न्यू है तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए and press the bell icon ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी। जो लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर सकते हैं या कोर्स में एनरोल कर सकते हैं या हमें व्हाट्सअप भी आप कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.